SiddharthShukla को एक चोट लगी थी और इस चोट के बाद Doctors ने उन्हें एक काम करने से मना किया था। ये खुलासा किया है SiddharthShukla के फिटनेस ट्रेनर सोनू ने। सोनू, जो SiddharthShukla को हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया के टाइम से जानता है, उन्होंने SiddharthShukla के बारे में डिटेल्स बताई। सोनू कहता है कि मैं और सिद्धार्थ साथ में वर्कआउट करते थे और शाम को सिद्धार्थ के कंपाउंड में साथ में रनिंग किया करते थे। डेढ़ महीने पहले सिद्धार्थ का घर में ही चलते चलते पैर मुड़ गया था, जिसके बाद अंबानी हॉस्पिटल में उनका ट्रीटमेंट चल रहा था। Doctors ने नर्व की प्रॉब्लम बताई और डॉक्टर ने थोड़ा आराम करने के लिए कहा, ज़्यादा मूवमेंट नहीं हो ये कहा था। लेकिन उसके बावजूद SiddharthShukla जो है वो अपने आप को वर्कआउट से दूर नहीं रख पा रहे थे, वो हमेशा वर्कआउट करते थे। सोनू का कहना है कि SiddharthShukla तीन से चार घंटे उनके साथ जिम में रहते थे। वर्कआउट तो दो घंटे का ही होता था, लेकिन बीच-बीच में ब्रेक लेते थे, तो ऐसे दो से चार घंटे हो ही जाते थे। उस चोट के बाद से SiddharthShukla ने लंबे समय तक रनिंग करना बंद कर दी थी। इसके अलावा सोनू ने SiddharthShukla की इस अच्छी खासी फिटनेस के बारे में भी खुलासा किया कि क्या SiddharthShukla किसी तरह के स्टेरॉइड्स या किसी तरह के इंजेक्शन्स लिया करते थे। तो सोनू का कहना है कि सिद्धार्थ के जीन्स बहुत अच्छे थे और उन्हें किसी भी स्टेरॉइड्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। उनकी बॉडी नेचुरली ही बन गई, वेट लिफ्टिंग से ही उनके अच्छे खासे मसल्स बन गए थे और तो और मसल्स गेन करने के लिए वो पनीर खाया करते थे। सोनू का कहना है कि शायद ये जो चोट है इसका जिक्र पोस्टमार्टम में भी हो सकता है। इस चोट के बाद डॉक्टर ने ज़्यादा वर्कआउट करने से SiddharthShukla को मना किया था। तो कुछ इस तरीके से सिद्धार्थ की फिटनेस के बारे में जो कहा जा रहा था कि कई बार सेलिब्रिटीज़ जो है खुद को फिट रखने के लिए या अच्छे मसल्स गेन करने के लिए स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल करते हैं, जिनके अपने साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो सोनू का कहना है कि SiddharthShukla किसी भी तरह के स्टेरॉइड्स नहीं लेते थे।